हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल वेद एकेडमी में। इस वीडियो में हम vilopan vidhi यानी कि deletion method की स्टडी करने वाले हैं और इस वीडियो के एंड में मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा जिससे आप ने जो x और y की वैल्यूज़ कैलकुलेट की हैं वो एक्यूरेट हैं या नहीं वो आप पता करवाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्वेश्चन दिया हुआ होगा कि निम्नलिखित समीकरण निकाय को vilopan vidhi द्वारा सॉल्व कीजिए। तो मान लीजिए हमारा समीकरण है three x plus four y बराबर दस, two x minus two y बराबर दो। अब हमें इसका सॉल्यूशन करना है। तो सॉल्यूशन करने के बाद हमें सॉल्यूशन या हल आप लिखने के बाद इसको स्टार्ट करें। उसके बाद आपको इसको इक्वेशन नंबर वन मान लेना है, यानी कि समीकरण एक मान लेना है, इसको समीकरण दो मान लेना है। इसके बाद हमारा vilopan vidhi का मेन काम स्टार्ट होता है। उसके बाद हमें जो हमारे समीकरण एक और दो हैं उनको आपको ध्यान से देखना है। समीकरण एक में जो हमारा x का गुणांक है, यानी x के साथ जो गुणा में लिखा हुआ है संख्या, उसका गुणा हमें समीकरण दो में करना है। यानी कि जो हमारे समीकरण एक में x का गुणांक है, यानी x के साथ जो गुणा में लिखा हुआ है उसका हमें समीकरण दो में मल्टीप्लाई करना है, गुणा करना है। जो हमारे समीकरण दो में x का गुणांक यानी x के गुणा में लिखा हुआ है, x का मल्टीपल है, उसका गुणा हमें समीकरण एक में करना है। तो इसको आपको प्रॉपर तरीके से लिखना होगा। तो हम इसको लिखेंगे समीकरण एक में दो से गुणा करने पर, समीकरण दो में तीन से गुणा करने पर। उसके बाद गुणा करेंगे। हमारी इक्वेशन थी three x plus four y, three x plus four y बराबर दस थी हमारी इक्वेशन। इसमें हमें दो से गुणा करना है तो थ्री एक्स हो जाएगा हमारा six x plus four y था तो हमारा एट वाई हो जाएगा बराबर दस था तो ये हमारा बीस हो जाएगा। उसके बाद हमारी इक्वेशन थी two x minus two y बराबर दो, तो इसमें हमें तीन से मल्टीप्लाई करना था तो सिक्स एक्स हो जाएगा माइनस सिक्स वाई हो जाएगा, यहाँ पर हमारा सिक्स हो जाएगा, क्योंकि हमें इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करना था two x minus two y बराबर दो में। अब हमें इन दोनों इक्वेशन का घटाना करना है, तो यहाँ आपको लिखना पड़ेगा घटाना करने पर। अब हम जानते हैं घटाना करने के लिए जो हमारी दो संख्याएं होती हैं उनके चिन्ह विपरीत होने चाहिए, यानी कि अगर एक प्लस है तो माइनस होगी दूसरी, अगर एक माइनस है तो दूसरी प्लस होगी। ये हमारी कंडीशन होती है घटाना करने के लिए। तो सबसे पहले हमें जो हमारा नीचे वाला समीकरण है उसकी चिन्ह चेंज करने पड़ेंगे, यानी कि साइन चेंज करने पड़ेंगे। तो ये जिसकी भी संख्या के आगे कोई भी चिन्ह नहीं लगा होता है वो हम प्लस की अज्यूम करके चलते हैं, मान के चलते हैं। तो ये इसके आगे कोई चिन्ह नहीं है तो ये प्लस की है, तो इसके आगे हमें चिन्ह चेंज करना है तो ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा। अब हमें हमने जो चिन्ह चेंज किए हैं वो हमें चिन्ह लेने हैं संख्या के नीचे वाले समीकरण के, ऊपर वाले चिन्ह नहीं लेने हैं। तो ऊपर वाली प्लस सिक्स की, नीचे वाली माइनस की, तो प्लस माइनस ये हमारा कैंसिल आउट होगा। अब एट बाय प्लस का और ये नीचे वाला हमें चिन्ह लेना है सिक्स बाय प्लस का, तो eight plus six fourteen by यहाँ से होगा चौदह बाय। अब यहाँ से हमें ऊपर वाला बीस और नीचे वाला माइनस का छः लेना है, तो बीस माइनस छः हमारा हो जाएगा फोर्टीन, और बड़ी वाली संख्या का हमें चिन्ह लेना है तो बड़ी वाली संख्या हमारी हो जाएगी प्लस की है तो हम प्लस फोर्टीन हो गया। अब यहाँ से हमारा इतना हो गया fourteen y is equal to fourteen आ गया हमारा। अब हम जानते हैं अगर बराबर के इस साइड भाग हो रहा है तो बराबर के उस साइड जाके गुणा हो जाता है, बराबर के इस साइड अगर गुणा हो रहा हो तो उस साइड जाके भाग हो जाता है, बराबर के इस साइड अगर माइनस है तो बराबर के उस साइड प्लस हो जाता है, बराबर के इस साइड अगर प्लस है तो बराबर के उस साइड जाकर माइनस हो जाता है। तो ये हमारी रूल्स होते हैं साइन कन्वेंशन से। तो अब हमें यहाँ देखते हैं हम, यहाँ पर हमारा मल्टीप्लाई हो रहा है, जो भी संख्या अगर किसी संख्या के साथ लिखी हुई है और बीच में कोई चिन्ह नहीं लगा हुआ है तो वो गुणा में होती है। मान लीजिए थ्री इंटू एक्स था तो यहाँ कुछ नहीं लगा हुआ है तो ये हमारी गुणा में होगी। फोर बाय हो गया, एट बाय हो गया, नाइन एक्स हो गया, ये हमारी सारी संख्याएं जो जिसके साथ कोई चिन्ह नहीं लगा होता है वो हमारी गुणा में होती हैं। तो ये देखिए यहाँ पर फोर्टीन बाय, यहाँ पर बीच में कोई चिन्ह नहीं है, दोनों संख्याएं लिखी हुई हैं तो ये गुणा में है तो उस साइड जाकर भाग हो जाएगा, तो बाय बराबर चौदह बट्टे चौदह हो जाएगा यहाँ से। तो फोर्टीन डिवाइडेड बाय फोर्टीन, चौदह बट्टे चौदह कट जाएगा, यहाँ से हमारा एक आ जाएगा, तो बाय की वैल्यू यहाँ पर हमारी एक आ जाएगी। तो इसको हमें प्रॉपर बॉक्स में बंद करके लिख देना है, बाय बराबर वन हमारा यहाँ से आ गया है। अब हमें क्या करना है, ये बाय की वैल्यू को आप समीकरण एक या दो में से किसी में भी रख सकते हैं, जिसमें आप रखना चाहें। तो हम बाय का मान हम प्रॉपर तरीके से लिखेंगे, बाय का मान समीकरण हम एक में रख देते हैं। एक में रखने पर आपको ये एक एक स्टेप के बाद आपको सारी चीज़ें क्लियर करके लिखनी है ताकि एग्जामिनर को कोई प्रॉब्लम नहीं हो कॉपी चेक करने में, और आपका इंप्रेशन अच्छा हो और आप full out of full marks gain कर सकें, यानी फोर मार्क्स का क्वेश्चन आता है तो फोर में से फोर मार्क्स ला सकें। तो अब हमने बाय का मान जो कि बाय बराबर एक हमें समीकरण एक में रखना है, तो हमारा समीकरण एक था three x plus four y is equal to ten. अब जहाँ पर हमारा बाय है वहाँ हमें वन पुट करना है, एक रखना है, तो हमारा थ्री एक्स प्लस बाय की जगह में वन रखना है तो फोर मल्टीप्लाई बाय वन यहाँ से हमारा होगा टेन। अब थ्री एक्स प्लस फोर वन जा फोर, फोर यहाँ से हमारा टेन हो गया। अब इस साइड प्लस है, उस साइड जाकर माइनस हो जाएगा। हमें संख्या वाली एक तरफ रखना है और एक्स वाई वाली टर्म एक तरफ रखना है। तो एक्स वाली हम इस साइड रखेंगे और ये संख्या है हमारी चार, इसको उस साइड ले जाएंगे तो थ्री एक्स बराबर दस माइनस चार हो जाएगा। तो प्लस माइनस माइनस होता है और बड़ी वाली संख्या का चिन्ह लेंगे तो माइनस हो जाएगा सिक्स, तो three x is equal to six हमारा यहाँ से हो जाएगा, three x is equal to six. अब यहाँ गुणा हो रहा है, उस साइड जाकर भाग हो जाएगा, तो x की वैल्यू यहाँ से हमारी दो आ जाएगी, सिक्स डिवाइडेड बाय थ्री, तो x की वैल्यू यहाँ से हमारी दो आ जाएगी। जब हमने y बराबर वन समीकरण एक में रखा, यानी कि y जहाँ पर था हमें वहाँ पर वन रखना था, तब हमारी x की वैल्यू दो आई। अब हमारी दोनों वैल्यूज आ गई हैं, x बराबर टू और y बराबर वन। तो अभी आपको प्रॉपर तरीके से लिखना है, अतः एक बॉक्स बनाना है, x का मान हमारा दो आया, y का मान हमारा एक आया। अब आपका क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट होता है। अब मैंने आपसे जैसा बोला था कि मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा जिससे आप ये पता कर पाएंगे कि आपने ये x और y की जो वैल्यू निकाली है वो सही है या नहीं, क्योंकि अगर आप एग्ज़ाम में जल्दी जल्दी आप करके आ जाएंगे और आप ये चेक करके नहीं आएंगे, मान लीजिए आपका गलती हो गया तो आपके मार्क्स आपको नहीं मिलेंगे। तो आप खुद से चेक कर सकते हैं कि आप ये करके आए, ये वैल्यू से सही है या नहीं। तो चलिए वो ट्रिक देख लेते हैं। इसके लिए हम आपको एग्जाम में यहीं तक लिखना है, अतः x बराबर दो और y बराबर एक है, समीकरण निकाय का हल है। इतना लिखने के बाद आपको छोड़ देना है। उसके बाद आपको जो आपका रफ कार्य करेंगे आप कॉपी में पीछे, उसमें आपको चले जाना है और आपको समीकरण एक या दो कोई सा भी आप समीकरण ले सकते हैं। तो हम समीकरण एक हमने यूज़ कर लिया, समीकरण दो से आपको बता देते हैं। समीकरण दो था हमारा two x minus two y is equal to two. अब जहाँ पर हमारा x है वहाँ हमें दो रखना है और y है वहाँ पर हमें एक रखना है। तो जहाँ भी हमारा x है इस इक्वेशन में वहाँ हमें दो रखना है और जहाँ y है वहाँ पर हमें एक रखना है। तो चलिए हम रखते हैं। तो यहाँ पर हमारा टू एक्स है, तो टू मल्टीप्लाई बाय एक्स की जगह हमें दो रखना है, तो टू इंटू एक्स की जगह टू रखना है माइनस टू इंटू वाई की जगह वन रखना है बराबर टू। अब दो दूनी चार हो गए हमारे यहाँ से, चार माइनस दो एकम दो बराबर दो। अब यहाँ से हम सब्सट्रैक्ट कर देंगे तो चार माइनस दो तो हमारा दो बचेगा और बड़ी वाली संख्या के चिन्ह लेंगे, क्योंकि किसी भी संख्या के साथ अगर कोई चिन्ह नहीं लगा होता हम प्लस अज्यूम करते चलते हैं, तो एक प्लस एक माइनस तो माइनस हो जाएगा, बड़ी वाली संख्या का चिन्ह लेंगे तो दो हो जाएगा हमारा, यहाँ से हमारा आंसर आएगा दो, तो दो बराबर दो। जब हमने x बराबर दो और y बराबर एक समीकरण दो में रखा तब हमारा एल एच एस बराबर आर एच एस आ गया, यानी कि left hand side right hand side के इक्वल आ गई। अगर जो हमने समीकरण में वैल्यूज x और y की निकाली हैं वो समीकरण एक या दो में रखने पर L H S R H S के बराबर आता है तो हमारी जो वैल्यूज़ हैं एक्स और वाई की वो करेक्ट होंगी। तो हमारी यहाँ पर एक्स बराबर दो और वाई बराबर वन जो वैल्यूज़ हमने निकाली हैं वो हमारी एकदम एक्यूरेट है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, नहीं आई हो तो डिसलाइक ज़रूर करें और आपके फ्रेंड्स तक इसको शेयर ज़रूर करें। एंड तक हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद।